नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं धर्म सन्मार्ग। दोस्तों, नमक का टोटका, सिर्फ एक चुटकी नमक आपकी किस्मत बदल सकता है। दोस्तों, हमारे जीवन में सकारात्मक और नकारात्मक दोनों ही चीज़ें आते रहती है, हमारे आसपास फ्लो करते रहती है। और जब नकारात्मक चीज़ें बढ़ जाती हैं तब क्या होता है, जीवन में परेशानियां बढ़ती हैं। और जब सकारात्मक चीज़ें, पॉजिटिव चीज़ें बढ़ती हैं तब जीवन में खुशियां आती हैं, धन आता है, सभी तरह के मार्ग खुल जाते हैं, व्यवधान समाप्त हो जाते हैं। आज हम बताएंगे नकारात्मकता को दूर करने के आसान टोटका, जिसे अपनाकर आप जीवन में ढेर सारी खुशियों को ला सकते हैं, धन संबंधी परेशानी को भी दूर कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहला उपाय हम आपको बतला दें। वैसे वीडियो के अंत तक बने रहिए। अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में धन आता रहे, बरकत हो, खर्चे कम हो, दवाइयों पे खर्च ना हो, तब क्या करेंगे? एक कांच के ग्लास में एक चुटकी नमक या एक चम्मच नमक अपनी सुविधा अनुसार डाल दें और इस ग्लास को नेतृत्व कोण में रख दें और कम से कम पंद्रह दिनों में इस पानी को चेंज करें। पानी को आप फ्लश कर दें टॉयलेट में या फिर बेसिन में डाल दें। ऐसा करने से धन लाभ के मार्ग खुल जाएंगे। आप पति पत्नी हैं, आपके बीच प्रेम नहीं है, बिना मतलब के वाद विवाद होते हैं, झगड़े लड़ाइयाँ होते हैं, तब क्या करेंगे? आप अपने बेडरूम में जहां आप सोते हैं वहां पर सेंधा नमक का सेंधा नमक का डली आता है, समुद्री नमक भी होता है, उसका भी डली आता है। एक टुकड़ा नमक, एक डली कांच के किसी बाउल में या किसी कागज़ के ऊपर रखकर किसी भी कोने में आप रख दें। आप लोगों के बीच आपसी सामंजस्य बढ़ेगा और दूरियां खत्म होंगी, प्रेम बढ़ेगा। दोस्तों, अगर आपके घर में वास्तु दोष है, वास्तु दोष कैसे जानेंगे? बिना मतलब के झगड़े लड़ाइयाँ रहना, वाद विवाद होना, मन अशांत रहना, बरकत ना होना, किसी काम में मन ना लगना और परेशानियां जैसे लगे कि पीछा ही ना छोड़ रही है, तो इसका मतलब कभी-कभी वास्तु दोष भी होता है। क्या करेंगे? जब भी आप अपने घर में पोछा लगवाते हैं तो पोछा के पानी में एक चम्मच नमक डाल दें। सिर्फ बृहस्पतिवार के दिन आप पोछा मत लगवाइएगा नमक मिले पानी से, बाकी दिनों में लगवाइए। आप देखिएगा घर में लक्ष्मी जी का वास होने लगेगा, हर जगह बरकत होने लगेगी। अगर आपका स्वास्थ्य गड़बड़ रहता है, आपके घर में किसी का भी स्वास्थ्य अगर गड़बड़ है, माता पिता हैं, भाई बहन, पति पत्नी, बच्चे, किसी का भी, तब क्या करेंगे? सिरहाने यानी जहाँ सोते हैं बेड के ठीक नीचे फर्श पर कांच के कटोरी में नमक रख दें और हर सप्ताह चेंज करें। किसी भी दिन रख सकते हैं, संडे, सैटरडे, अगर ट्यूसडे हो तो ज़्यादा अच्छा है, वरना किसी भी दिन रखें, कोई दिक्कत नहीं है। हर सप्ताह इस नमक को आप फ्लश कर दीजिए। आप देखिएगा दवाइयों पर जो ये खर्चा है वो कम होगा और दवाइयाँ भी सूट करने लगेगी, जल्दी से स्वास्थ्य लाभ हो जाएगा।
अगर शनि की साढ़े साती, ढैया, दशा, महादशा, अंतरदशा परेशानी में डाले हुए हैं आपको, तब क्या करेंगे? शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए शनिवार के दिन सेंधा नमक का दान करें। ऐसा करने से भी आपके जीवन की मुश्किलें कम होंगी और मिलेगी शनि कृपा। दोस्तों, यदि आपके घर में किसी की नज़र लग गई है, कभी-कभी क्या होता है, मन खिन्न सा रहेगा, बरकत नहीं होगी, काम में मन नहीं लगेगा, आपको खुद लगेगा कि किसी ने लगता है जैसे बांध दिया है, हर एक चीज़ बंध गई है, भाग्य भी बंध गया है, तब क्या करेंगे? एक चुटकी नमक लें, अपने सर से या पूरे परिवार के सर से वार लें, कम से कम सात बार सर से लेकर पाँव तक, और इसे बहते हुए पानी में डाल दें। ऐसा करने से आप देखिएगा बुरी नज़र दूर हो जाएगी। दोस्तों, घर में पॉजिटिविटी बढ़ाने के लिए, जैसा हमने कहा, सकारात्मक और नकारात्मक दोनों ही ऊर्जाएं हर जगह होती हैं, लेकिन सकारात्मक ऊर्जा को बढ़ाने के लिए आप एक कांच के कटोरी में थोड़ा सा नमक लें, उसमें दो चार लौंग डाल दें। याद रखिएगा, फूल वाली लौंग डालना है, टूटी हुई लौंग नहीं डालना है। अब इस कांच के कटोरे में जो आपने नमक रखा है, घर के किसी भी कोने में रख दें, आपके घर में खुशियाँ आने लगेंगी। अगर आपको लगता है कि घर में किसी ने टोना टोटका कर दिया है, तंत्र मंत्र कर दिया है, बच्चे हैं अचानक से रोने लगते हैं, खाना पीना नहीं खाते, बड़े हैं अचानक से बहुत बुरी तरह से बीमारी में फंस गए हैं, तब क्या करेंगे? नमक चाहे डली वाली हो या फिर ये भी जो बुरादा वाली नमक आती है पाउडर, कुछ भी हो, कोई भी नमक हो, आप एक लाल कपड़े में थोड़ा सा नमक 50 ग्राम 100 ग्राम लेकर बांध लें। अब घर के मुख्य दरवाजे पर लटका दें। आप देखिएगा बुरी शक्तियां आपके घर में प्रवेश नहीं कर पाएंगी, अगर हैं तो वो भी बाहर चली जाएंगी। दोस्तों, कहते हैं रात में अगर आप नमक मिले हुए पानी से हाथ पैर धोते हैं फिर सोते हैं तो राहु केतु कितना भी बुरा स्थिति में हो, बुरा प्रभाव आप पर नहीं डालेंगे। आप ऐसा करके देखें, आपको लगेगा खुद ही कि जीवन में खुशियां आने लगी है और परेशानियां भी समाप्त होने लगी है। दोस्तों, अगर आपका छोटा बच्चा है आपके घर में या आप ही हैं, किस कोई भी सप्ताह में एक दिन चुन लें और उस दिन नमक मिले हुए पानी से नहाएं। ज़्यादा नहीं डालना है, एक चुटकी डालना है। ऐसा करने से नज़र दोष से बचे रहेंगे, सुरक्षित बने रहेंगे। दोस्तों, कभी भी किसी को भी हाथों हाथ नमक ना दें, चाहे वो पैकेट का नमक हो या किसी भी चीज़ में हो, नमक हाथों हाथ नहीं देनी चाहिए। ज़मीन में रख दें, कहीं पे रख दें, वो उठा के ले लेंगे खुद से, क्योंकि इससे रिश्ते गड़बड़ होते हैं। वैसे तो नमक को गिरना भी अच्छा नहीं माना जाता, अगर गिरता है तो अच्छे से साफ सुथरा कर लें, जल में डाल दें।
नमक चंद्रमा और शुक्र दोनों से ही संबंध रखता है और नमक का सदुपयोग इन दोनों की ताकत को बढ़ाता है, शुभता को बढ़ाता है और दुरुपयोग इन दोनों को कमज़ोर करता है। दोस्तों, अगर आपको कोई व्यक्ति पसंद नहीं है, किसी का चरित्र अच्छा नहीं है, गलत तरीके से धन कमाता है, तो ऐसे लोगों का नमक ना खाएं, कोई भी नमकीन वस्तु ना खाएं, वरना आपका संस्कार गड़बड़ हो जाएगा। आप अपने बाथरूम में, टॉयलेट में एक कांच के बाउल में नमक ज़रूर रखिए और हर महीने चेंज करते रहें। ऐसा करने से आपके घर का वास्तु दोष दूर होगा और जीवन में सकारात्मकता फैलेगी। और जो पहले वाला नमक है आपको टॉयलेट में डालना है, इस बात को याद रखिएगा। किसी को नज़र लग गई है तो सर से पाँव तक एक चुटकी नमक ले लें और सात बार बार कर बहते हुए जल में डाल दें, नज़र बाधा तुरंत उतर जाएगी। दोस्तों याद रखिएगा, जब भी सब्जी या चावल में, सब्जी या दाल में आपको लगे कि नमक कम है तो ऊपर से नमक, सादा नमक ना खाकर आप सेंधा नमक या काला नमक का व्यवहार कीजिएगा, नहीं तो शनि गड़बड़ होने का चांस बना रहता है। अगर आपकी कुंडली में चंद्रमा मंगल कमज़ोर है तो फिर आप सेंधा नमक का इस्तेमाल करें। सेंधा नमक खाने से क्या होता है, ब्लड प्रेशर की समस्या से भी आप बचे रहते हैं। अगर स्वास्थ्य संबंधी कोई परेशानी है तो नमक मिले हुए पानी से ज़रूर नहाएं। ऐसा करने से स्वास्थ्य समस्या दूर होती है। अंत में एक आपको हम अचूक उपाय बताते हैं। आप बच्चे हैं, बाहर पढ़ाई करते हैं, हॉस्टल में रहते हैं, माता-पिता से दूर है, आपको पता नहीं है कि कैसे लाइफ में क्या होगा, बहुत परेशानी है, पढ़ने में मन नहीं लगता है, तब क्या करेंगे? अपने दोनों हथेलियों में थोड़ा-थोड़ा नमक ले लें, दो चार पाँच मिनट दस मिनट बैठ जाएं, फिर उस नमक नमक को आप टॉयलेट में या फिर बेसिन में डालकर पानी में डाल दें। आप देखिएगा मन प्रसन्न रहेगा, पढ़ाई में भी मन लगेगा और सकारात्मकता अंदर से महसूस कीजिएगा। हम आपसे विदा लेते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हर हर।